मूवी स्टार्ट होती है South Korea से, जहां चोर पैसा नहीं Oil चोरी करते हैं। दरअसल South Korea में रिफाइंड Oil को Pipeline के जरिए दूसरे शहरों तक पहुंचाया जाता है, लेकिन कुछ बदमाश ऐसे थे जो इन्हीं पाइप्स में छेद करके Oil को चुरा लेते थे और बाद में ब्लैक मार्केट में इसी Oil को बेचकर मोटा पैसा कमाते थे। मूवी का नाम है Pipeline, presented by Picture Wala। Without wasting any time शुरू करते हैं। और यहाँ मूवी में ऐसे चोरों को मोल्स कहा जाता है। अब हम यहाँ देखते हैं कि क्रिमिनल जिसका नाम स्ट्रॉ है वो इस बिजनेस में इंटरेस्टेड होता है और इसीलिए वो एक फेमस चोर जिसका निकनेम ड्रिलबिट होता है उसे बुलाता है। लेकिन यहाँ पर जॉब साई नाम का बंदा नकली ड्रिलबिट बनकर आ जाता है और जब ये नल्ला इंसान Oil के पाइप में होल करने जाता है तो एक लीकेज के वजह से वहां पर एक ब्लास्ट हो जाता है। ये देखकर स्ट्रॉ और उसके लोग वहां से भाग जाते हैं और खुद जॉब साई को चड्डी बनियन उतार कर वहां से भागना पड़ता है। और जब वहां इन्वेस्टिगेशन करने पुलिस आ जाती है तो मैनसिक नाम का एक ऑफिसर पहचान जाता है कि ये काम ड्रिलबिट का है और ये देखने के बाद वो अपने दोस्त ऑफिसर को इस केस में उसके साथ ले लेता है। अब इसके बाद क्रिमिनल स्ट्रॉ देहान के पास जाता है क्योंकि इसी ने जॉब साई को नकली ड्रिलबिट बनाकर इसके पास भेजा था। क्रिमिनल स्ट्रॉ वहां पहुंचने के बाद उसे बहुत मारता है और असली ड्रिलबिट को लाने को कहता है। इसके बाद डाई हान असली ड्रिलबिट जिसका नाम डॉल यी था उससे मिलता है और तभी वहां पर ऑफिसर मैनसिक आकर दोनों के पैर चेक करता है क्योंकि उसे शक था कि ये काम ड्रिलबिट ने किया है। लेकिन यहाँ इन दोनों के पैर में कोई भी जलने के निशान नहीं थे और ये देखने के बाद पुलिस ऑफिसर वहां से चले जाते हैं। इसके बाद ऑफिसर मैनसिक जाकर अपने सीनियर्स को कहता है कि मोल्स फिर से चोरी कर सकते हैं, लेकिन इसका सीनियर ऑफिसर इस बात को हवा में उड़ा देता है। फिर हम देखते हैं कि असली ड्रिलबिट आकर उस पाइप में होल कर देता है और ये देखने के बाद क्रिमिनल स्ट्रॉ बहुत खुश होता है और उसे अगले बड़े प्रोजेक्ट के बारे में बताता है। इसके बाद हम देखते हैं डॉल ही एक बहुत बड़े Oil रिफाइनरी कंपनी के मालिक जिसका नाम जियोन वू था उससे मिलता है और यहाँ जियान वू ड्रिलबिट को बड़े कंटेनर्स दिखाता है और कहता है कि तुम्हें इसे तीस दिन के अंदर Oil से भरना है। और वो ये भी कहता है कि इस काम के कंप्लीट होने के बाद ड्रिलबिट को साढ़े आठ करोड़ रुपए मिल जाएंगे। अब इतने पैसों के बारे में सुनने के बाद ड्रिलबिट इस काम को करने के लिए राजी हो जाता है। अब यहाँ पर इसके बाद ड्रिलबिट अपनी एक खुद की टीम बनाता है जिसमें मिस्टर ना जो मैपिंग के माहिर होते हैं, जियान साहब, और यहाँ पर जॉब साई भी होता है जो शुरू में नकली ड्रिलबिट बनकर आया था। और इनके साथ एक काउंटर नाम की लड़की भी होती है जो काउंटर पर, मेरा मतलब है रिसेप्शन पर होती है। दरअसल ये सभी लोग एक होटल के बेसमेंट में होते हैं और इस लड़की काउंटर का काम होता है नजर रखना, अगर पुलिस आई तो नीचे अपने टीम को इन्फॉर्म करना। अब यहाँ सभी लोगों को उनका पचास परसेंट एडवांस पैसा मिल गया था, लेकिन यहाँ पर एक शर्त होती है, अगर इनमें से कोई भी काम खत्म होने से पहले इस होटल के बाहर निकल गया तो ये डील टूट जाएगी और हो सकता है इनके जान को भी खतरा हो। इसके बाद क्रिमिनल स्ट्रॉ जो इन सब पर निगरानी रखता है वो सभी के मोबाइल्स अपने पास ले लेता है। इसके बाद वो सभी लोग मिलकर ये डिसाइड करते हैं कि कहाँ से खुदाई चालू करना है।
और उधर जियान वू आराम से बंदूक खेल रहा था, लेकिन जियान वू के सर पर बिलियंस डॉलर का कर्जा होता है, लेकिन इसके बावजूद भी वो 50 मिलियन डॉलर का और कर्जा ले लेता है। अब ये क्यों हमें मूवी में आगे पता लगेगा। अब यहाँ खुदाई के टाइम मिस्टर ना कहते हैं कि इस मिट्टी में लाइम स्टोन बहुत ज्यादा है और कभी भी ये ऊपर की मिट्टी नीचे धंस सकती है, लेकिन इन सभी चीजों से ड्रिल बिट को कोई भी मतलब नहीं है, वो बस जल्दी से इस काम को खत्म करना चाहता है। और यहाँ आइडिया बताने के चक्कर में गन साहब गलती से जॉब साई को धक्का दे देता है, लेकिन इसके चक्कर में वहाँ पर एक वायर कट जाती है और ये वायर रिसेप्शन की होती है, जहाँ से बैठकर काउंटर इन्हें सिग्नल देती थी। और इसी धक्का मुक्की के बीच ड्रिल बिट ये भी देख लेता है कि जॉब साई वही आदमी है जो उसका हर जगह नाम बदनाम कर रहा है। अब खुदाई के बीच इनके आगे एक बहुत बड़ा पत्थर आ जाता है, जिसे तोड़ने में टाइम भी लगेगा और बहुत ज्यादा आवाज भी होगी, इसीलिए ड्रिल बिट जॉब साई को ऊपर जाकर जोर जोर से गाने को कहता है ताकि एक आवाज से दूसरी आवाज को छुपा सके। और जॉब साई ऊपर जाकर जोर जोर से गाने लगता है। यहाँ दूसरी तरफ ऊपर रिसेप्शन पे पुलिस वाला इंक्वायरी करने के लिए आ जाता है। अब यहाँ काउंटर अपना काम करती है और वो बटन दबा देती है, लेकिन क्या फायदा, उसका वायर तो नीचे कटा हुआ है। लेकिन जब इसके बाद पुलिस वाला नीचे बेसमेंट की तरफ जाने लगता है तो तभी सही टाइम पर काउंटर वॉकी टॉकी से नीचे इन सभी को बता देती है और ऊपर भी जॉब साई इस पुलिस वाले को थोड़ा सा उलझा कर रखता है और वहाँ नीचे ड्रिल बिट को थोड़ा सा टाइम मिल जाता है सारी चीजें छुपाने के लिए। और जब पुलिस वाला नीचे पहुंचता है तो ड्रिल बिट और मिस्टर ना लेबर होने का नाटक करते हैं। अब ये देखने के बाद पुलिस ऑफिसर वहां से चला जाता है। अब इसके बाद काउंटर नीचे आकर उस वायर को जोड़ने लगती है, लेकिन तभी ऊपर ड्रिल बिट और मिस्टर ना के हाथ से एक बड़ी अलमारी नीचे गिर जाती है और इसका रिएक्शन ऊपर की मिट्टी नीचे धंस जाती है और वहां नीचे गुफा में काउंटर और साहब फंस जाते हैं। जब वो तीनों नीचे आकर ये सब देखते हैं तो उन्हें लगता है कि दोनों लोग अंदर मर गए होंगे, लेकिन यहाँ पर मिस्टर ना दिल के बहुत अच्छे होते हैं और वो दोनों को बचाने के लिए मिट्टी को हटाने लगते हैं। थोड़े टाइम के बाद वो दोनों सही सलामत बाहर निकल जाते हैं। अब यहाँ दूसरी तरफ पुलिस को छानबीन के दौरान ड्रिलबिट का पुराना अड्डा मिल जाता है, जहाँ पर वो पहले Oil चुराता था। अब ये देखने के बाद पुलिस डिपार्टमेंट एरिया में छानबीन करने के लिए निकल जाती है। अब जब रात को ये लोग सुकून से बैठे थे तो तभी अलार्म की आवाज आ जाती है और जब ड्रिलबिट बाहर आकर देखता है तो जॉब साई सभी के पैसे लेकर वहां से भाग रहा था। ड्रिलबिट उसे जाकर पकड़ता है और उसकी खूब पिटाई करता है और यहाँ ड्रिलबिट को शक हो जाता है कि ये लोग इन सभी पर नजर रख रहे हैं और होता भी ऐसे ही है, हर जगह कैमरे लगे होते हैं और काउंटर का काम इन्हें अलर्ट करना था और अपने बॉस को इनके बारे में सब कुछ बताना भी था। अब ये देखने के बाद जियोन वू और क्रिमिनल स्ट्रॉ यहाँ आ जाते हैं और आकर इन्हें धमकाने लगते हैं। जियान वू ड्रिलबिट से कहता है कि तुम्हारे पास बस दस दिन है, अगर तुमने दस दिनों के अंदर काम खत्म नहीं किया तो तुम सब जिंदा नहीं बचोगे।
इसके अगले सीन में हम देखते हैं कि जियान वू जॉब साई को पकड़कर एक फोन देता है और ड्रिल बिट के सारे प्लान्स उस तक पहुंचाने को कहता है। अब यहाँ नीचे खुदाई के टाइम मिस्टर ना की हालत खराब हो जाती है और यहाँ हमें पता चलता है कि मिस्टर ना को कैंसर है। अब यहाँ ऊपर पुलिस मेटल डिटेक्टर से एरिया की छानबीन कर रही थी और एक जगह शक होने पर उस जगह को खोदने लगती है और काउंटर ये सब कैमरा में देख लेती है और इसके बाद वो नीचे टीम को अलर्ट कर देती है। और ड्रिल बिट को जब ये पता लगता है कि ऊपर पुलिस मेटल डिटेक्टर यूज कर रही है तो ये सभी लोग गुफा से भाग जाते हैं। लेकिन ड्रिल बिट ने मेटल का कुछ सामान अंदर ही छोड़ दिया था, वो उसे लेने के लिए फिर से गुफा में जाता है, लेकिन एक पाइप से गैस लीक होने की वजह से वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। लेकिन मिस्टर ना इसे देख लेते हैं और वो गुफा के अंदर जाकर उसे बचा लेते हैं। और यहाँ ऊपर जब पुलिस खुदाई कर रही थी तो उसे एक बड़ा Oil का पाइप मिलता है और ये देखने के बाद पुलिस खुदाई रोक देती है और वहाँ से चली जाती है। यहाँ दूसरी तरफ मिस्टर ना ड्रिल बिट से परमिशन मांगता है क्योंकि उसके वाइफ का आज ऑपरेशन है और वो उससे मिलना चाहता है। यहाँ काउंटर के सामने ड्रिल बिट मिस्टर ना को इनकार कर देता है, लेकिन इसके बाद वो मिस्टर ना के लिए रास्ता फोड़ने लगता है ताकि छुपके से जाकर मिस्टर ना अपनी वाइफ से मिल सके। लेकिन ये सब करते हुए जॉब साई इन्हें देख लेता है और वो भी हॉस्पिटल जाने की जिद करता है और वो कहता है कि मैं भी हॉस्पिटल जाकर डॉक्टर को अपने जले हुए पैर दिखाऊंगा। और यहाँ इन तीनों को ये काम करते हुए काउंटर भी देख लेती है, लेकिन वो इन सब के बारे में जियान वू को नहीं बताती और कैमरा को लूप पर कर देती है। लेकिन यहाँ जॉब साई गद्दार निकलता है और वो मैसेज कर कर जियान वू को सब कुछ बता देता है। और फिर हम यहाँ पर देखते हैं कि तीनों अंडरग्राउंड पाइप से वहाँ से निकल जाते हैं, लेकिन जब तक वो हॉस्पिटल पहुंचते हैं तब तक मिस्टर ना की वाइफ इस दुनिया से गुजर चुकी थी। ये देखने के बाद वो तीनों बहुत नर्वस हो जाते हैं। इसके अगले सीन में हम देखते हैं कि एक लेडी पुलिस ऑफिसर को बुलाकर कंप्लेंट देती है कि कोई उसके खेत में खोदी हुई मट्टी को लाकर डंप करता है। और यहाँ पर वही पुलिस ऑफिसर होता है जो उस दिन रेस्टोरेंट में छानबीन करने के लिए गया था और वो टाइल्स के टुकड़े देखकर पहचान जाता है कि ये कहाँ के हैं। और यहाँ हॉस्पिटल में जॉब साइड डॉक्टर का बहाना करके वहीं रुक जाता है। लेकिन हॉस्पिटल से निकलकर ड्रिलबिट और मिस्टर ना वापस बिल्डिंग में पहुंच जाते हैं, लेकिन तब तक वहां पर जियोन वू और क्रिमिनल स्ट्रॉ आ जाते हैं। उन्होंने काउंटर को भी पकड़ लिया था, लेकिन जब मिस्टर ना उन्हें समझाने जाता है तो जियान वू उसे मारता है। और ये देखने के बाद ड्रिलबिट गुस्से में आ जाता है और उसके लिए काम करने से इनकार करता है। लेकिन यहाँ जियान वू ड्रिलबिट को उसकी माँ की फोटो दिखाकर धमकी देता है। अब यहाँ इन सभी लोगों को मजबूरी में इसका काम करना पड़ता है। नीचे खुदाई के दौरान मिस्टर ना की तबीयत खराब हो जाती है और वो बेहोश हो जाते हैं। अब यहाँ सभी लोग मिस्टर ना को हॉस्पिटल ले जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जियान वू के गुंडे इनका रास्ता रोक लेते हैं। लेकिन यहाँ पर ड्रिलबिट एक वेल्डिंग मशीन में आग लगाकर इन लोगों को पीछे ढकेल देता है। लेकिन बदकिस्मती से जैसे ये लोग रिसेप्शन पर आते हैं तो जियान वू अपने साथ बंदूक लेकर वहाँ खड़ा हो जाता है। और जब मिस्टर उसे समझाने की कोशिश करते हैं तो जियान वो उन पर गोली चला देता है और फिर वो गुस्से में आकर जियोन साहब के शोल्डर पर भी शूट करता है। ये देखने के बाद ड्रिलबिट जब उससे बंदूक छीनने जाता है तो वो उस पर भी गोली चलाता है और उसी टाइम पर होटल के बाहर पुलिस पहुंच जाती है और अलार्म सुनने के बाद जियान वो और उसके गुंडे भाग जाते हैं। लेकिन यहाँ अंदर होटल में ड्रिलबिट को गोली नहीं लगती। दरअसल गोली उसके घड़ी पर लगी थी जो उसने अपने जेब में रखी थी। फिर इसके बाद ड्रिलबिट काउंटर को और साहब को वहां से लेकर निकल जाता है और यहाँ पर जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही होती है तो उसे एक ड्रिल बिट का टुकड़ा मिलता है और वो समझ जाते हैं कि इस केस में जरूर ड्रिल बिट इन्वॉल्व है। और इसके बाद जियोन वो जॉब साई को कॉल करके सारी बात बताता है और तभी वहाँ हॉस्पिटल में पुलिस आ जाती है। लेकिन यहाँ एन मौके पर ड्रिल बिट आ जाता है और जॉब साई को हॉस्पिटल से भगा ले जाता है। इसके बाद जियोन वू से बदला लेने के लिए ड्रिल बिट उसे पांच मिलियन डॉलर की डील करता है। फिर इसके बाद ड्रिल बिट एक प्लान बनाता है और पाइप के ऊपर एक बड़ा सा कंटेनर रख देता है और यहाँ हर जगह काउंटर कैमरे लगा रही होती है। लेकिन ये सब देखने के बाद गद्दार जॉब साई सारी इंफॉर्मेशन क्रिमिनल स्ट्रॉ को दे देता है और ये करते हुए ड्रिल बिट उसे देख लेता है और वो ये भी देखता है कि दो पुलिस ऑफिसर वहीं आ रहे हैं और यहाँ पुलिस को गुमराह करने के लिए ड्रिल बिट उन दोनों ऑफिसर्स को जंगल की तरफ ले जाता है। अब यहाँ पुलिस वालों को चकमा देकर ड्रिल बिट वापस आ जाता है और आने के बाद वो पाइप में ड्रिलिंग शुरू कर देता है और यहाँ ड्रिल बिट अपनी पूरी ताकत लगाकर पाइप में होल कर देता है। अब यहाँ पर सारा का सारा Oil टैंकर्स में भरना शुरू हो जाता है। अब यहाँ ड्रिल बिट जॉन वू को फोन करके बोलता है कि मैं तुम्हें बाकी का तेल तब दूंगा जब तुम मुझे पैसे दोगे। लेकिन इसके बाद कोई ऑफिसर मैनसिक को चोरी की फोटो भेजता है। यहाँ नीचे जॉब साई फिर से गद्दारी करता है और उस वॉल को खोल देता है जिसे ड्रिल बिट ने बंद किया था। लेकिन अच्छा हुआ कि ड्रिल बिट ने इसे ये करते हुए देख लिया और फिर इसके बाद ड्रिल बिट जियोन वू से मिलता है और उसे सारे कनेक्शंस के बारे में बता देता है। लेकिन यहाँ जियान वू ड्रिल बिट को पैसे देने के जगह अपने गुंडों को यहाँ पर भेज देता है। लेकिन यहाँ गद्दार जॉब साई भी ड्रिल बिट की मदद करता है और गुंडों को मारने लगता है और बाहर हम देखते हैं कि काउंटर और साहब मिलकर दोनों पैसे ढूंढने लगते हैं। लेकिन यहाँ नीचे जब ड्रिल बिट अपने हाथ में बंदूक लेकर जियान वू को मारने वाला था तभी वहाँ ऑफिसर मैनसिक आ जाता है और उसे एक अपराधी बनने से रोकता है और इसके बाद मौका देखकर ड्रिल बिट जियान वू को वहीं छोड़कर वहां से भाग जाता है। लेकिन जब तक ड्रिल बिट ऊपर पहुंचता है तब तक क्रिमिनल स्ट्रॉ उसके सारे टीम को बंदी बना लेता है। इसके बाद इन सभी लोगों को नीचे पाइप के रूम में ले जाया जाता है जहां पर ऑफिसर मैनसिक को भी बांध लिया गया था। अब यहाँ जियान वो बड़े मजे से वॉल को खोलता है और अपने टैंकर्स को भरने लगता है। लेकिन यहाँ से निकलते टाइम जियान वू यहाँ पर एक टाइम बम लगा देता है और वो अपना असली प्लान बताता है। उसने हर पाइप के अंदर एक बम लगाया है और इसका प्लान ये होता है कि पाइप को बम के मदद से ब्लास्ट करने के बाद जब शहर में Oil की डिमांड होगी तो वो अपने कंपनी का तेल महंगे दामों में बेच सकेगा। अब जब जियान वू यहाँ से निकल जाता है तो छुपके से ड्रिल बिट एक वेल्डिंग मशीन को धक्का देकर अपने पास गिराता है और काउंटर के पास रखे लाइटर की मदद से वो अपनी रस्सी को जला लेता है और इसके बाद वो फौरन टाइम बम को लेता है और एक खाली जगह पर फेंक देता है और खुद शोर के पानी में कूद जाता है ताकि वो धमाके से बच सके। इसके बाद जियान वो बम का बटन दबा देता है, लेकिन ये क्या, ब्लास्ट होने के बाद टैंक में से Oil की जगह सिर्फ पानी निकल रहा है। दरअसल अब यहाँ हमें दिखाया जाता है कि जिसे हम गद्दार कह रहे थे उसी जॉब साई ने वॉल को बदल दिया था। अब ये सब देखने के बाद जियान वो गुस्से में अपने आदमियों के साथ उन्हें मारने के लिए आ जाता है। अब यहाँ दोनों ग्रुप्स के बीच बहुत मारम मारी होती है और जब आखिरी में ड्रिल पिट एक बड़े पत्थर से जियान वू को मारने वाला होता है तभी ऑफिसर मैनसिक आकर उसे रुका देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि पुलिस फोर्स यहाँ पर आ जाती है और सबको गिरफ्तार करके यहाँ से ले जाती है। फिर हमें तीन साल के बाद दिखाया जाता है कि ड्रिल पिट ने अपना खुद का वर्कशॉप खोला होता है और उसने ये फैसला कर लिया था कि वो अपनी बची कुची जिंदगी को सही तरीके से बिताएगा और कभी भी चोरी नहीं करेगा। लेकिन जब मूवी के एंड में ऑफिसर मैनसिक इन लोगों से मिलने आता है तो वो नीचे दीवार पर ड्रिलिंग कर रहे होते हैं और जब पुलिस ऑफिसर इनसे पूछता है तो ड्रिल पिट कहता है कि नहीं भैया, हम तो बस ड्रिलिंग कर रहे हैं। यानी कि इस दुनिया में कुछ लोग कभी भी नहीं बदलते, टाइम बदल जाता है लेकिन इंसान नहीं बदलते। और हमें इस मूवी से सीखने को मिलता है कि हमें हमेशा अच्छा काम करना है क्योंकि बुरे काम का बुरा ही नतीजा होता है।